है दस्तों आप सभी का स्वागत है एक नए वीडियो में जिसमें आज बात करेंगे JSW इस्टिल की तो चलिए दोस्तों सबसे पहले जो अपडेट निकल कर सामने आए उस पर बात कर लेते हैं तो यहां पर देखेंगे कि जो अपडेट यहां पर निकल कर सामने कंपणी ने यहां पर जो अपडेट दिया है उसमें उन्होंने बताया है कि एक एक विजीशन जो था उसके रिकार्डिंग अपडेट निकल कर यहां पर बताया है जहां पर जो यहां पर यहां पर इसमें निवेसा के जो अपडेट निकल कर सामने आए तो दोस्तों इसके अलावा भी यहां पर देखेंगे तो बहुत साए इसमें निवेसा के जो 700 के उपर के बाइंग है और वहाँ पे वो इसमें अभी भी इस्टक हो चुके हैं तो यहाँ पे दोस्तो ऐसी कोई भी घबराने वाली बात नहीं लेकिन यहाँ पे अगर आप इसके चार्ट देखे और वापस जिस तरह के चाइना में मेटल्स के डिमांड आउटलूक लग रहे हैं इन फ्यूचर ग्रोथ में वहाँ से मेटल के जितने भी सेर है वहाँ पे आपको एक तरी आने वाले कुछ महीनों में दिख सकती है यहाँ पे दोस्तो सबसा अची चीज यह है कि यह जो अभी सौर्टर में पोजेटिविटी इसमें बना हुग आप डिलेवरी देखिए आपको पिछली दो दिनों में यह इंडिकेट कर रहा है देख सकते हैं बाखी काफी दिनों से किस तरह की डिलेवरी पैटर्न है हाई फॉल्यूम के साथ 50% प्लस की डिलेवरी है दोस्तों यह लार्ज कैप है और यहां पे भी इतनी खरदारी हो रही है और उसके बावजूद अगर आप यहां पे सेर होल्डिंग पैटर्न में देखेंगे तो यहां पे FII जो की इतना बहार भी गया है वहां पे भी फिर भी इसमें इनके सेर होल्डिंग बढ़ती हुई नजर आई है और अल्मोस्ट डबल से भी ज़्यादा हुए है जो इस सेर्स में तो आउटलूक काफी बढ़िया फाइनेंसिल भी अगर आप देखेंगे तो वह भी काफी जबरदर्स यहां पे 10-year के सबसे हाइस लेवल पे net sales है तो यहां पर दोस्तो सबसे अच्छी आउटलूक यहां पे नदर आ रही है और सबसे अच्छी चीज यहां पे देखेंगे तो इसका जो support है आप देखेंगे तो support के आसपास यह 650 के आसपास बढ़िया support है और अभी जो है इसका जो short term के तो 678 जो है दोस्तों वह बहुत ही बढ़िया support है इसके उपर closing मिला है अच्छी बात है और यहां पे जो bullishness है वो 690 के उपर निकलते यहां पे आपको एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिल सकती है और यहां पे अगर आप देखें तो exponential moving average में अगर सारे exponential moving तो वो 710 का level है अगर आप trader है तो यह level आप जरूर ध्यान में रखेंगे 710 का levels का है अगर इसके ऊपर यह trade करने लगता है sustain करता है तो आपको वापस से अपने 52 week high के आसपास जाता हुए नदर आ सकता है तो दोस्तों इसमें हमेशा आपको middle share हो में जो की cyclical move होती है एक तरफा तेजी आप जब भी आएगी तो अच्छी खासी तेजी आती है ने तो गिरावट भी काफी तेज आती है तो ऐसे share हो में आप हमेशा lower level पे entry करने की strategy अपना है और जैसे ही वो अपने high level के आसपास जाता है तो वहां से एक stop loss ट्रेलिंग stop loss यूज़ करें तो दोस्तो ऐसे ही छोटे बड़े अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और बेल आइकन जरू दबाए ताकि आप कोई भी वीडियो मिश नहीं कर पाए और अगर आप आप short term basis और profit बनाना चाहते तो आप मेरे fit टेलिग्राइब चैनल से जूर सकते जहाँ आप मैं short term professional call share करता हूं market movement भी प्रिडि करता हूं दोस्तों उसका link आपको description में मिल जाएगा तो मिलते एक लिए वीडियो में नए नीच नए ब्लेट के साथ धन्यवाद